नमस्कार बच्चों, हमने पाठ पाँच ईदगाह पढ़ा। ईदगाह की कहानी क्या थी कि ईदगाह में ईद के दिन का वर्णन किया गया था। ईद के दिन सभी लोग बड़े प्रसन्न थे, बड़े खुश थे, खासकर बच्चे, क्योंकि उन्हें ईदगाह जाना था और उन्होंने बहुत सारी योजनाएँ बना रखी थी कि ईद पर वो अपने पैसों से क्या खरीदेंगे, क्या खाएँगे और कैसे पूरा दिन वो इंजॉय करने वाले थे, मज़े करने वाले थे। तो जो महमूद, मोहसिन जितने बच्चे थे वो बड़े खुश थे। सभी अपने अपने पैसों को गिन रहे थे कि मेरे पास बारह पैसे हैं, मोहसिन कहता मेरे पास तो पंद्रह पैसे हैं, है ना? तो सभी वहाँ जाने के लिए तैयार थे। फिर सभी अपने अपने पिताजी के साथ ईदगाह जाने लगे। तो जो हामिद था उसके पिता भी नहीं थे, लेकिन वो खुश था। उसकी माताजी भी नहीं थी, उसकी अम्मी जान भी नहीं थी, फिर भी वो खुश था। क्यों खुश था? क्योंकि उसको ये उम्मीद थी, ये आशा थी कि उसके पिता जो हैं वो उसके लिए पैसे कमाने गए हैं और उसकी माताजी जो है वो अल्लाह मियाँ के घर गए हैं उसके लिए अच्छी अच्छी चीज़ें लाने के लिए। और वह भी अपने दोस्तों के साथ ईदगाह में चला गया। वहाँ जाकर उसके जितने भी मित्र थे, दोस्त थे, वो सभी ईदगाह से पहले जैसे ही शहर के पास पहुँचे, आसपास के दुकानें और वहाँ के तौर तरीके, वहाँ की सब चीज़ें देखकर बाग बगीचे बहुत खुश हुए। फिर ईदगाह पहुँचे, सबने वहाँ पर ईद की नमाज़ पढ़ी और उसके बाद गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी और फिर टूट पड़े वो दुकानों पर कि अब हम सामान खरीदेंगे, है ना। तो फिर उन्होंने, बच्चों ने अपने लिए मिट्टी के खिलौने खरीदे और हामिद को भी कहा कि तुम भी खरीद लो, लेकिन हामिद के पास केवल तीन पैसे थे, इसलिए उसने वो नहीं खरीदे। लेकिन उन्हें कह दिया, अपने मन को भी समझा लिया ये कहकर कि ये मिट्टी के खिलौने टूट जाएंगे, तो इन्हें खरीदने से कोई फ़ायदा ही नहीं। और इस तरह जब वो मिठाई खाने लगे तो उसने मिठाई भी नहीं खाई। पूरा दिन वो मेले में ऐसे ही घूमता रहा। फिर उसकी नज़र एक चिमटे की दुकान पर गई और तभी उसे याद आया कि उसकी बूढ़ी दादी जिसके साथ वो रहता था, जो उसे इतना प्यार करती थी, जब वो उसके लिए रोटियां सेकती है तो उसके हाथ जल जाते हैं। तो वो अपने मन में सोचता है कि मैं तीन पैसे से अपने दादी के लिए चिमटा खरीद लेता हूँ और इस तरीके से उसके हाथ भी नहीं जलेंगे और वह जो है बहुत खुश होगी कि हामिद उसके लिए चिमटा लाया है, बहुत सी दुआएँ देगी और मेरी प्रशंसा भी करेगी। ये सोचकर उसने चिमटे वाले से पूछा कि चिमटा कितने का है और जब उसे पता चला कि चिमटा छः पैसे का है तो उसका दिल बैठ गया, वो बहुत दुखी हुआ क्योंकि उसके पास केवल तीन ही पैसे थे, है ना। लेकिन फिर उसने मोल भाव किया तो चिमटे वाले ने तीन पैसे में ही उसको चिमटा दे दिया। बड़ी शान से उस चिमटे को लेकर वह अपने दोस्तों के बीच गया। जब उसके दोस्त उसे कहने लगे कि ये क्या तूने खरीदा है, तो उसने कहा यह बहुत मजबूत है और दूसरे तुम्हारे मिट्टी के खिलौनों को तो ये चकनाचूर कर सकता है। तो इस तरीके से वो जब घर पहुंचा उसे लेकर तो दादी ने भी पूछा कि ये क्यों लेकर आया है। लेकिन जब दादी को पता चला, अमीना को पता चला कि उसके हाथ जलते थे इसलिए वह उसके लिए चिमटा लाया है, तो उसका जो गुस्सा था, क्रोध था, वो चला गया। और रोते रोते अमीना ने हामिद को अपने गले से लगा लिया। उसने सोचा कि इतना छोटा सा बच्चा कितना सोच सकता है। उसने पूरा दिन कुछ भी नहीं खाया और बच्चों की तरह क्या उसका मन ना ललचाया होगा। लेकिन ना खिलौने खरीदे, ना कुछ खाया पिया और अपनी दादी के लिए चिमटा लेकर आया। उसके स्नेह, उसके त्याग, उसका विवेक देखकर दादी बड़ी खुश हुई और उन्होंने उसको बहुत सारी दुआएं दी। तो देखा बच्चों आपने, ये था इस कहानी का सारांश, इस कहानी का छोटे सा रूप। लेकिन अब हमें इसके प्रश्न उत्तर लिखने हैं और जिसने मेरी इस कहानी को ध्यान से सुना है उसको तो सारे प्रश्नों के उत्तर पता चल गए होंगे। तो चलो एक बार इन प्रश्नों के उत्तरों को दोहरा लेते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं कि ये है आपका पाठ पाँच ईदगाह। ठीक है, पहला प्रश्न है ईद कब आती है?
तो इसका उत्तर है, ईद रमज़ान के तीस रोज़ों के बाद आती है। महमूद और मोहसिन के पास कितने कितने पैसे थे? महमूद और मोहसिन के पास कितने कितने पैसे थे? महमूद के पास बारह और मोहसिन के पास पंद्रह पैसे थे। हामिद क्यों प्रसन्न था? हामिद को आशा थी कि उसके अब्बा जान उसके लिए कमाने गए हैं। आशा उम्मीद थी, आशा थी और उसकी अम्मी अल्लाह के घर से उसके लिए बहुत सी चीज़ें लाने गई है। छोटा सा बच्चा था तो इसी बात से खुश था कि जब वो आएँगे तो वो उसके लिए बहुत सारी चीज़ें लेकर आएँगे। चिमटे का दाम सुनकर हामिद का दिल क्यों बैठ गया? दिल बैठना मतलब निराश हो जाना, बुरी तरह से हताश हो जाना, उसका दिल बैठ जाना, ठीक है? तो चिमटे के दाम सुनकर हामिद का दिल इसलिए बैठ गया क्योंकि हामिद के पास केवल तीन पैसे थे और चिमटे की कीमत छः पैसे थी। अब इसके लिखित प्रश्नों की तरफ़ बढ़ते हैं। ईद के दिन बच्चे खुश क्यों थे? ईद के दिन बच्चे ईदगाह जाने की तैयारियाँ और अपने पैसों को देखकर खुश थे। यानी वो जब चारों तरफ़ ईदगाह जाने की तैयारियाँ देख रहे थे, सब तैयार हो रहे हैं, जाने की तैयारी कर रहे हैं, है ना? और उनके पास आज बहुत पैसे भी हैं तो ये सब देख देख कर वो बच्चे बहुत खुश थे। ईद के दिन बच्चे खुश क्यों थे, आपको समझ आ गया? अगला प्रश्न देखें। अमीना क्यों उदास थी? अमीना कौन थी? अमीना हामिद की दादी थी, है ना? लेकिन वो ईद वाले दिन उदास थी। क्यों? क्योंकि ईद के दिन उसके घर खाने के लिए एक दाना भी नहीं था। त्योहार के दिन जब सबके घर बहुत सारा सामान, अनाज और ये सब चीज़ें थी, पकवान बन रहे थे, तब उसके घर में खाने के लिए अन्न का एक दाना भी नहीं था। साथियों के खिलौनों को देखकर हामिद ने किस प्रकार अपने आप को समझाया? हामिद ने अपने आप को समझाया कि इनके खिलौने मिट्टी के हैं, गिरकर चूर हो जाएँगे। हामिद ने अपने तीन पैसे के चिमटे पर, जो तीन पैसे का उसने का चिमटा उसके पास तीन पैसे थे, उसने चिमटा खरीदना था तो वो जो है उसने ऐसा क्यों किया, क्यों खर्च किए, खिलौने क्यों नहीं लिए? क्योंकि वो चाहता था कि उसकी दादी के हाथ ना जलें और वो उन्हें देखकर खुश भी होगी और दुआएँ देगी। अमीना का क्रोध स्नेह में क्यों बदल गया? हामिद का त्याग, सद्भाव और विवेक देखकर अमीना का क्रोध स्नेह में बदल गया। मेले में यदि हामिद की जगह आप होते तो क्या करते? इस प्रश्न का उत्तर आपको अपने विवेक से स्वयं लिखना है। ओके, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।